जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी कि CPCB online form 2020 के बारे में कि कैसे आपको वेरियस पदों का फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं जिससे कि आप इस फॉर्म को बिना किसी मिस्टेक के भर पाओगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि रिसेंटली CPCB ने भर्ती निकाली है बावन पदों पर, जिसमें कि आपकी scientist B, junior secretary, scientific assistant, data entry operator, junior technician, junior laboratory assistant, lower division clerk और अटेंडेंट एमटीएस के पद निकाले हैं। और इसके बारे में जो एलिजिबिलिटी की वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, तो पहले आप ये वीडियो वॉच कर लीजिए और वॉच करने के बाद अगर आपको लगे कि आप इसमें आवेदन करने के लिए एलिजिबल हो तो आप इस वाली वीडियो को जो कि आप देख पा रहे हो आगे कंटिन्यूसली देखते रहिए। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि कैसे आपको इसमें अप्लाई करना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको ये लिंक जो कि आप वीडियो में देख पा रहे हो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ, आपको ये लिंक ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ये इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आने पर आपको new user registration, registration for another post, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने ये इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अगर इसका एडवर्टाइजमेंट चेक करना है तो आप वो कर सकते हो, बट आपको अभी इसमें रजिस्ट्रेशन होना है तो आपको क्या करना है, आपको नीचे आना है और नीचे आकर के यहाँ पर इसके ऊपर टिक करना है और फिर आपको रजिस्टर के ऊपर क्लिक कर देना है। रजिस्टर के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने रजिस्ट्रेशन का पेज आ जाएगा। Name of candidate in block letter, यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है और ये आपको बड़े अक्षरों के अंदर लिखना है और दसवीं की मार्कशीट के अनुसार भरना होगा। पोस्ट आप कौन सी पर अप्लाई करना चाहते हो वही पोस्ट आपको यहाँ पर चूज कर लेना है। आप एक बार में एक ही पोस्ट पर आवेदन कर सकते हो। अगर आप अलग-अलग पोस्ट पर आवेदन करना चाहते हो तो आपको अलग-अलग ही इसके अंदर रजिस्ट्रेशन करने होंगे। तो चलिए हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं आपकी लोअर डिवीजन क्लर्क की पोस्ट। फिर आती है स्ट्रीम एजुकेशन एक्सपीरियंस, तो यहाँ पर आपको इसमें आवेदन करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगी जा रही है वो देखने को मिल जाएगी, तो ये आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। जेंडर आपका जो भी है वो यहाँ से आपको चूज कर लेना है। मेन कैटेगरी आपकी क्या है वो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेनी है। सब कैटेगरी आपकी इनमें से कौन सी है वो आपको चूज करनी है। अगर इनमें से नहीं है तो आपको OBC none of the above ये सिलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ चूज करनी होगी। तो चलिए यहाँ से पहले आपको ईयर सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ से मंथ और यहाँ से डे, तो आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी। और ये भी आपको दसवीं की मार्कशीट के अनुसार भरनी है। कट ऑफ डेट यहाँ पर आपकी दी जा रही है कट ऑफ डेट तो पच्चीस पाँच दो हज़ार बीस यानी कि पच्चीस पाँच दो हज़ार बीस तक ही आप लोग इसमें आवेदन कर पाओगे। तो ईमेल आईडी यहाँ पर आपकी अब जो भी है वो ईमेल आईडी आपको यहाँ पर मेंशन कर देनी है। ये करने के बाद यहाँ पर आप देखोगे मोबाइल नंबर, अब यहाँ पर आपको अपना वैलिड मोबाइल नंबर एंटर करना है और एंटर करने के बाद यहाँ पर आप देखोगे रिटर्न एग्जाम सेंटर, यानी कि इन जगह में से आप कहाँ पर अपना एग्ज़ाम सेंटर रखना चाहते हो, सिर्फ इन्हीं का इन्हीं के ऊपर आपका एग्ज़ाम होगा, यानी कि इन सेंटर के, तो आपको इनमें से कोई एक चूज कर लेना है। तो हम दिल्ली सेलेक्ट कर लेते हैं। ये करने के बाद जितनी भी जानकारी आपने भरी है आपको एक बार अच्छे से चेक कर लेनी है, क्योंकि आप इन जानकारी को बाद में एडिट नहीं कर पाओगे। तो पूरी तरीके से श्योर होकर के आपको नीचे रजिस्टर के ऊपर क्लिक कर देना है। रजिस्टर के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ एक पॉपअप विंडो देखने को मिलेगी, जिसमें कि आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और साथ ही आपने किस पोस्ट पर अप्लाई किया है वो देखने को मिल पाएगा। तो आपको वहाँ से या तो स्क्रीनशॉट ले लेना है या फिर उस नंबर को नोट कर लेना है। नोट करने के बाद ऑटोमेटिकली आप यहाँ पर लॉगिन के पेज पर आ जाओगे। अब यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिला है और साथ ही मैं आपको बता दूं कि ये नंबर आपको मेल और मैसेज के माध्यम से भी भेज दिया जाएगा। तो आपको यहाँ पर अपना वो रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद जो डेट ऑफ बर्थ अभी आपने रजिस्ट्रेशन करते समय चूज की थी वो डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आपको सिलेक्ट करनी है, पहले ईयर फिर मंथ और यहाँ से डे, तो ये आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी। फिर यहाँ पर आपको सिंपली नीचे आकर के साइन इन के ऊपर क्लिक कर देना है। साइन इन के ऊपर क्लिक करने के बाद देख लीजिए आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म की जानकारी आ चुकी है। अब यहाँ पर आपको कुछ जानकारी अलग से भरनी होगी और कुछ जानकारी आपकी पहले से फिलअप है। तो यहाँ पर दिया जा रहा है फादर नेम, तो जो भी आपका फादर नेम है वो यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद नीचे आप आओगे नेशनलिटी, तो यहाँ पर आपकी जो भी नेशनलिटी है वो यहाँ से आपको चूज कर लेनी है। मैरिटल स्टेटस क्या है वो यहाँ से आपको सिलेक्ट करना होगा। फोटो आईडी प्रूफ, आप इनमें से कौन सी आईडी देना चाहते हो, Aadhaar card, driving licence, PAN card, passport या फिर आपका photo ID issued by central या फिर स्टेट गवर्नमेंट या वोटर आईडी। तो यहाँ से मैं आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ और फिर आपको जो भी आईडी आपने सेलेक्ट किया है उसका नंबर आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। ये करने के बाद आप नीचे देखोगे अल्टरनेट मोबाइल नंबर, यानी कि जो नंबर आपने ऊपर भर रखा है इस नंबर के अलावा अगर आप कोई और नंबर देना चाहते हो तो आपको यहाँ पर वो नंबर भरना होगा। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे रिटर्न एग्जाम सेंटर की जानकारी देखने को मिलेगी, email ID, present postal address, यानी कि आपका प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस कौन सा है वो यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। ये करने के बाद आपको यहाँ पर अपनी स्टेट चूज कर लेनी है। दोस्तों मैंने यहाँ पर जो आपका एड्रेस भरा है ये मैंने सेम वर्ड में भरा है, बट आपको देखने को मिल पा रहा है ब्लॉक लेटर, यानी कि आपको अंग्रेजी के बड़े अक्षरों के अंदर अपना एड्रेस डालना होगा। पोस्टल कोड आपका क्या है वो यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। Is present address is your permanent address, यानी कि क्या आपका प्रेजेंट एड्रेस ही परमानेंट एड्रेस है, अगर है तो यस कर दीजिए, नहीं तो आप नो कर सकते हैं। अगर आप नो करोगे तो यहाँ पर आपको परमानेंट एड्रेस को भरने की जानकारी अलग से मिल पाएगी, बट अगर आपका एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पर यस ही रहने दीजिए। फिर आती है एसेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, यानी कि ज़रूरी योग्यता। तो यहाँ पर जो आपकी क्वालिफिकेशन है वो पहले से ऐड है क्योंकि इसमें पहले ही सिलेक्ट हमने कर लिया था। अब आता है ईयर ऑफ पासिंग, तो आपने किस ईयर के अंदर पास की थी वो ईयर यहाँ पर आपको चूज करना होगा। तो आपको यहाँ पर कैलेंडर के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से अपनी जो भी आपकी पासिंग ईयर है वो आपको चूज करना होगा। तो चलिए हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं 2012 और यहाँ पर आपका ईयर ऑफ पासिंग आ चुका है। नेम ऑफ the board या फिर यूनिवर्सिटी, तो यहाँ पर आपको अपनी यूनिवर्सिटी का नाम दे देना है। मैं यहाँ पर शॉर्ट फॉर्म में CCSU डाल रहा हूँ, बट आपको अपनी यूनिवर्सिटी का पूरा नाम देना होगा।
Percentage of marks CGPA to be converted into equivalent, यानी कि अगर आपकी सीजीपीए के अंदर मार्क्स है तो आपको उनको परसेंटेज के अंदर कन्वर्ट करके यहाँ पर डाल देना है। तो चलिए हम यहाँ से ये परसेंटेज एंटर कर देते हैं। डिवीजन आपकी क्या थी वो यहाँ पर आपको फिल कर देना है। फिर आता है subject discipline in in engineering और साइंस और अदर, तो यहाँ पर आपको सब्जेक्ट का नाम दे डालना है या फिर आपने जिस डिसिप्लिन के अंदर की है उसका नाम यहाँ पर एंटर कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर सिविल डाल देता हूँ। फिर यहाँ पर आती है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो हमने यहाँ पर डाला है तो आपको अच्छे से अगर आप चाहे एक एक सब्जेक्ट के नाम भी यहाँ पर दे सकते हैं। Educational qualification, please enter desirable preferable qualification as mention in the advertisement tenth onward, यानी कि जो आपको एडवर्टाइजमेंट के अनुसार आपसे क्वालिफिकेशन मांगी है इस पोस्ट पर आवेदन करने के लिए वो जानकारी भरनी होगी। और सबसे पहले यहाँ पर आपको दसवीं की जानकारी और उसके बाद बारहवीं की, यानी कि क्रम वाइज आपको जानकारी भरनी है। तो name of the examination pass, तो यहाँ पर हम यहाँ पर टेंथ लिख देते हैं। इसके बाद ईयर ऑफ पासिंग आपको सेम तरीके से चूज कर लेना है। यहाँ पर आपको आगे चले जाना है जहाँ से आपका ईयर है। तो चलिए हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं 2010। फिर यहाँ पर नेम ऑफ the board या फिर यूनिवर्सिटी, तो हम यहाँ से यूपी बोर्ड फिलअप कर देते हैं। परसेंटेज यहाँ पर आपको अपनी एंटर कर देनी है। तो चलिए हम यहाँ से ये परसेंटेज एंटर कर देते हैं। डिवीज़न आपकी क्या थी वो यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है और सब्जेक्ट के नाम यहाँ पर आपको लिख देना है, जैसे कि हिंदी और इंग्लिश। तो एक एक करके आपको सभी सब्जेक्ट के नाम यहाँ पर दसवीं के एंटर कर देने हैं। फिर सेम तरीके से आपको बारहवीं की जानकारी भरनी है, उसके बाद ग्रेजुएट की जानकारी भरनी है और आपके पास जो प्रेफरेबल या फिर डिजायरेबल क्वालिफिकेशन है उसकी जानकारी भी आपको सेम वे में भर देनी है। ये सब करने के बाद आप नीचे देखोगे do you have any work experience, अगर आपके पास है तो यस कर दीजिए, नहीं तो आपको नो ही रहने देना है। और ये सब करने के बाद आपको सिंपली सेव के ऊपर क्लिक करना है, बट उसके पहले सभी जानकारी एक बार चेक कर लीजिएगा, फिर आपको सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। सेव के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डिक्लेरेशन, और साथ ही आपको क्या करना है, इसको एक बार रीड करने के बाद जो दिया जा रहा है confirm and proceed to upload photograph, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और पूरी तरीके से श्योर होकर के आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ से फिर आपको ओके कर देना है। अब ओके करने के बाद यहाँ पर आपके सामने फोटो की जानकारी आ जाएगी, नीचे आपके एप्लीकेशन फॉर्म की जानकारी है, तो आपको अपलोड फोटो के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख लीजिए आपके फोटो का साइज 20 से 50 के के बीच होना चाहिए और सिग्नेचर का साइज 10 से 20 के के बीच रहना चाहिए। तो आपको चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है और जहाँ पर भी आपको फोटो अवेलेबल है वो आपको अपलोड करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको एक रैंडम इमेज अपलोड करके दिखाता हूँ। हम यहाँ से पिक्चर में जाते हैं और पिक्चर में जाने पर हम इस इमेज को यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं और फिर इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपका इमेज यहाँ पर आ जाएगा। फिर आपको सेम तरीके से चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है और जहाँ पर भी आपका सिग्नेचर है वो आपको सिलेक्ट करना होगा। तो चलिए हम यहाँ से एक सिग्नेचर को सिलेक्ट कर लेते हैं और इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपका सिग्नेचर यहाँ पर आ जाएगा। फिर दोस्तों आपको सेव के ऊपर क्लिक करना है और सेव के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका फोटो और सिग्नेचर अपलोड हो जाएगा। पर दोस्तों ध्यान दीजिए, अगर आपके फोटो का साइज बीस से पचास के बी के बीच और रेजोल्यूशन दो सौ चालीस इंटू 320 के बीच में नहीं रहेगा तो आपका फ़ोटो अपलोड नहीं हो पाएगा, चाहे आप कितनी भी ट्राई कर लीजिएगा। और इसी प्रकार से आपका सिग्नेचर का साइज भी आपका 10 से 20 के बी और रेजोल्यूशन 140 गुना 60 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो फ़ोटो अपलोड नहीं हो पाएगा। जैसे ही आपका फ़ोटो अपलोड हो जाए तो आपको यहाँ पर होम पेज के ऊपर आना है और होम पेज पर आने पर यहाँ पर आपको आपको फ़ोटो देखने को मिलेगा। नीचे यहाँ पर आपको सिग्नेचर देखने को मिल जाएगा। फिर यहाँ पर आपको डिक्लेरेशन के ऊपर क्लिक करके यहीं पर सबमिट का लिंक देखने को मिलेगा और उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। और इसमें जैसे ही आपका फॉर्म सबमिट हो आपको यहाँ से अपना फॉर्म प्रिंट कर लेना है। और मैं आपको बता दूं कि आपको इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस पे नहीं करनी है और इसके अलावा इसके अंदर कोई भी ऐसा फर्दर स्टेप नहीं है जो कि आपको करना हो। यहाँ पर दोस्तों मैं भी इसी वजह से जो आपका सिग्नेचर है, सॉरी आपका प्रिंट है वो नहीं ले पाया, क्योंकि जो फ़ोटो का साइज़ है ये बहुत ही प्रॉब्लम कर रहा है। अगर आप इसको यहाँ पर मैं थोड़ा आपको बता ही देता हूँ, अगर आप फ़ोटो का साइज़ दस से बीस के बी के बीच रखते हो तो रेजोल्यूशन ज़्यादा हो जाता है। अगर आप रेजोल्यूशन 140 इंटू साठ रखते हो तो आपके फ़ोटो का साइज 10 के बी से नीचे रह जाता है। तो आपको किसी इमेज रिसाइजर का इस्तेमाल करके अगर आपसे हो पाए तो आपको करके यहाँ पर अपलोड कर लेना है, क्योंकि मैंने इसमें काफ़ी ट्राई कर लिया है, बट ट्राई करने के बाद भी साइज़ कवर में नहीं आ पाता। अगर मैं साइज़ कवर करता हूँ तो रेजोल्यूशन ज़्यादा हो जाता है और अगर रेजोल्यूशन सही करता हूँ तो साइज़ कम रह जाता है। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर मैं बता दूं कि हेल्प डेस्क नंबर दिया जा रहा है, जो कि आपके आप इसमें मंडे फ्राइडे साढ़े नौ बजे सुबह सुबह ले, से लेकर दोपहर एक बजे और डेढ़ बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक कॉल कर सकते हो। और यहाँ पर आपको इनको रिपोर्ट करनी है ताकि ये इसको जो ये एक इन्होंने लिमिट रखी है साइज़ की, इसको हटाए या फिर इसको चेंज करे, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों बस यही थी आपकी जानकारी कि कैसे आपको ये फॉर्म फिलअप करना है। इसके अलावा अगर आपके फॉर्म में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं और आपको इसमें आगे में भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि आपने सिंपली सब डिटेल्स फिलअप कर दी है। तो दोस्तों ये थी आपकी CPCB various post online form 2020 के बारे में पूरी जानकारी। I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ आपके अपने चैनल GyanDev Host को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दें ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।